इमपोर्ट कर लेते हैं जो कि हम ड्रॉ करने वाले हैं तो आप उस image को यहाँ पर कहीं पर भी स्ट्रेक्ट करके यहाँ पर ड्रैग और ड्रॉप कर सकते हैं और इसके अपने कंmind का circle कंट का जो कि फर्स्ट पार्ट में करेंगे सेंट पार जो दोसमें इस वीडियो का उस में आपको दिखाएंगे है जो एक टर bekit अपनी ऑपज़ेग्त को फिल करते हैं चलिए दौस टरू करते हैं धौर सबसे पहले आप line या polyline command select कीजिए और दोस्तों first point जो हमें 0,0 दोस्तों next point इस्पेसफाय करने के लिए has का उप्योग की दिए था कि आप coordination input कर सकें तो दोस्तों हम यहां पे has के साथ दोस्तों जो second point वो है हमारा 53,0 और दोस्तों जो third point है वो है दोस्तों 53,43 दोस्तों जो उसका next point है वो है जीरो कॉमा 43 वो दोस्तों जो last point है वो हमारा 0,0 वो हैस के साथ 0,0 करें इसके बाद इंटर करीं दोस्तों हमारी यह जो एक जो हमारा rectangle है वो बनके तयार हो गए दोस्तों अब हम चलते हैं circle की तरफ दोस्तों circle command select कीजिए इसके आद दोस्तों first point जो हमारे first circle जैसे हम ये वाला ड्रॉ कर रहे हैं ये दो circle ड्रॉ कर लेते हैं तो इसका first point जो है दोस्तों वो हमारा होगा x at and दोस्तों y पर height देखे 23 तो चलिए दोस्तों start करते हैं हैस के साथ दोस्तों आप circle command select कीजिए has first point जो है दोस्तों 8,23 इंटर कर दीजे और दोस्तों जो उसका diameter के साथ आपको दोस्तों draw करना है इसका diameter दिया हुआ है 8 unit तो दोस्तों आप d इंटर करके यहाँ पर diameter डालेंगे 8 unit इसके बाद इंटर कर दीजे आपका first circle draw हो चुका है दोस्तों हम second circle draw करेंगे यह वाला तो दोस्तों उसके लिए जो x है x की value यहाँ पर 45 है और by की value 23 है तो दोस्तों आप किसी भी command को repeat करने के लिए इंटर का use कीजिए इसके हैट है के साथ जो जो कोडिनेशन जो center के कोडिनेशन है सबसे पहले हम वो यहां पर दे देते हैं तो दोस्तों इसका center coordination है x45, 523 वो दोस्तों इसके बाद इसका जो diameter है दोस्तों वो आप d inter करके 8 unit दे सकते हैं और दोस्तों जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कि इसका डाय हमारे यह दो circle draw हो गए हैं दोस्तों आप हम draw कर लेते हैं यह दो smallest circle जो यहाँ पे हैं जिनका diameter 3 है चलिए दोस्तों तो हम circle कमान रिपीट करने के लिए इंटर्यूज करेंगे और दोस्तों है इसके साथ first circle का जो coordination है जो वो 17x and 4y तो 17x,4y और दोस्तों इसका diameter जो है वो है 3 units दोस्तों इसके बाद जो next circle है दोस्तों वो same diameter का है और उसका x है 38 और y है 4 unit तो चलिए दोस्तों हम इंटर करते है as x जो है 30 unit है, y है 4 unit इंटर और दोस्तों इसका diameter जो है 3 unit इसके बाद आप हम आरे पास बचे हुए है 2 largest circle तो चलिए दोस्तों हम start करते है दोस्तों first circle जो x है दोनों का same year आएगा जो की है 28 unit चलिए दोस्तों सबस्क्राइब हम double से इंटर करते है और दोस्तों has के साथ x की value देते है 28 unit कॉमा दोस्तों first वाले की y की unit है 12 तो दोस्तों हम पहले कॉमा दे के 12 इंटर और दोस्तों इसके बाद उसका diameter जो है दोस्तों d diameter है दोस्तों 13 unit तो हमें आपके 13 unit diameter दिया है चलिए दोस्तों हमारा last और जो circle है उसके लिए हम double से इंटर करेंगे और दोस्तों उसका x जो है वो दोस्तों same है 28 unit और दोस्तों यहाँ पे जो y की value है 32 unit इंटर और दोस्तों उसका जो diameter रहेगा दोस्तों वो d इंटर करके 13 unit आप इंटर कर दीजे और दोस्तों इसके साथ आप देखेंगे कि हमारा एक जो drawing है दोस्तों वो बनके तयार हो गई है दोस्तों वीडियो के next part में हम देखें किस तरीके से हम इसको fill करेंगे चलिए दोस्तों तो मिलते हैं अपनी next वीडियो में